तो ये कहानी शुरू होती है दिल्ली एयरपोर्ट टी थ्री में अपना बोर्डिंग गेट ढूंढते हुए, जहाँ से मेरी एक फ़्लाइट है जिसकी टिकट मैंने कराई है सिर्फ दो दिन पहले, और वहाँ से एक दूसरी कंट्री की फ़्लाइट है जिसकी भी टिकट मैंने कराई है सिर्फ दो दिन पहले। तो इस बात को सुन के आप लोग ये ज़रूर समझ गए होंगे कि ये कहानी बहुत क्रेज़ी होने वाली है, क्योंकि इस कहानी में मेरे पास टाइम बहुत कम है और दो कंट्रीज़ कवर करनी है और कुछ भी बुकिंग नहीं कराई हुई है। तो भाई लोग सुबह लगभग साढ़े नौ बजे की फ़्लाइट थी मेरी India से, और अभी मैं पहुंच गया हूँ Singapore. और अभी लगभग यहाँ पर छः बज के पैंतीस मिनट हुआ है और इमिग्रेशन मैंने निपटा लिया है। यहाँ पे काफ़ी सही इमिग्रेशन रहा। एक यहाँ पे अच्छी चीज़ यहाँ पे ना कार्ड भरवा लेते हैं पहले, अराइवल कार्ड करके, उसमें सारी डिटेल्स पहले ही पूछ लेते हैं तो मामला सॉर्ट हो जाता है। ज्वेल में पहुँचते ही यहाँ पे बहुत बड़ा एक आर्टिफिशियल वाटरफॉल देखने को मिलता है। बेसिकली ये एक नेचर थीम बेस्ड बहुत बड़ा मॉल है जो कि एयरपोर्ट से कनेक्टेड है, और इस मॉल का एक्सेस बाहर के लोगों को भी है। अगर आपके पास एयर टिकट नहीं है तब भी आप यहाँ आ सकते हैं, टाइम स्पेंड कर सकते हैं। कुछ लोग यहाँ पे शाम को घूमने आते हैं, शॉपिंग करने आते हैं, रेस्टोरेंट में खाना खाने आते हैं, और कुछ लोग जैसे कि आप देखेंगे जिम करने भी यहाँ पे आते हैं। क्योंकि मैं एक लंबी फ़्लाइट करके आया हूँ तो मेरा दोस्त पीयूष यहाँ पे एक अच्छा रेस्टोरेंट ढूंढ रहा है जहाँ पे हम चाय और स्नैक्स खा सकें। तो भाई लोग मीट पीयूष भाई, हम लोग बहुत पहले से साथ में हैं। हम लोग जब मैं गुड़गांव में नया नया आया था तो हम लोग साथ में फ्लैटमेट थे। तो भाई विदेशी हो गए और हम स्वदेशी रह गए। <laughs> भाई राजस्थान से है, जयपुर से, राइट?
यस।
तो अभी ये भाई लेकर आए हैं कुछ नई तरह की अजीबो गरीब डिश लेकर आए हैं। भाई चाय के साथ अंडा कौन खाता है यार, पता नहीं। तो भाई लोग सीन ऐसा है कि ये है हाफ बॉइल्ड एग और इसको ब्रेड के साथ खाते हैं। पीयूष भाई ब्रेड लेने आए हैं, ब्रेड भी आ गया है। ओ भाई साहब ब्रेड के अंदर भी सामान लगा हुआ है भाई।
ब्रेड के अंदर जो लगा हुआ है वो खा के देख पहले, थोड़ा सा समझ में आएगा।
भाई लोग ये सीन क्या है कि ये जो ब्रेड है, ब्रेड के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें मिली हुई हैं। एक तो क्या क्या बताया, बटर और क्या बताया, काया काया जैम मिला हुआ है जो कोकोनट का होता है, राइट।
काया।
और खाते ही इतना मज़ा आ रहा है ना, अंदर मुंह में जलते ही घुल जा रहा है और बड़ा शानदार है एकदम, मज़ा आ गया। Thanks Piyush भाई यार खिलाने के लिए आज मज़ा।
हो सकता है बाद में तो Singapore गवर्नमेंट खुद बुला ले, क्योंकि यहाँ पे बुलाती रहती है Singapore गवर्नमेंट इन्फ्लुएंसर्स को।
अच्छा ऑटोमेटेड है ये, मेन वाली है एयरपोर्ट वाली है?
यस, एयरपोर्ट वाली है।
अच्छा तो भाई ये वाली मेट्रो है जिसमें आप एयरपोर्ट के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट घूम सकते हो अगर आपको सारे टर्मिनल घूमने हैं, और वो वाटरफॉल वगैरह भी दिखेगा। अभी टर्मिनल थ्री से एग्जिट कर रहे हैं मेट्रो पकड़ने के लिए। तो जो मेन मेट्रो है वहाँ से अगर आप लोग को बाहर जैसे निकलना है एयरपोर्ट से तो टर्मिनल थ्री से उतरना है और सीधे मेट्रो पकड़ के Singapore की गलियों में। तो भाई लोग ये ए टी एम आपको एयरपोर्ट से बाहर निकलती मिल जाएंगे, यहाँ पे आप अपनी करेंसी वगैरह निकाल सकते हैं।
हम लोग अभी यहाँ पे जयपुर का स्पेशल पोहा खा रहे हैं Singapore में, और ये क्योंकि because भाई जयपुर से हैं तो इनको ये सारी चीज़ें बहुत पसंद है।
तो इस नए दिन की शुरुआत पोहे के साथ करते हुए मैं निकल जाता हूँ एम आर टी की तरफ। और एम आर टी में थोड़ा बहुत माथापच्ची करने के बाद और इधर उधर भटकने के बाद मैं डिसाइड करता हूँ कि चलो Little India ही घूम आते हैं।
भाई लोग आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ यहाँ की, अगर आप यहाँ मेट्रो से ट्रैवल कर रहे हो जो कि बेस्ट ट्रैवल रहता है, तो जब भी एस्केलेटर में जाओ लेफ्ट हैंड साइड पर रहो अगर आपको चलना नहीं है तो, because जो राइट हैंड साइड वाली लेन होती है चलने वालों के लिए फ्री छोड़नी पड़ती है। यहाँ पे जो आप देखोगे इस तरह से थीम वगैरह बनाई हुई है India की, मैं आपको दिखाता हूँ अभी। तो अभी थोड़ा बहुत एक्सप्लोर करते हैं यहाँ पे और फिर यहाँ से जाएंगे हम Sentosa island. So guys अगर आप Singapore आते हो तो Little India आना तो बनता है, because यहाँ पे आपको एक इंडियन वाइब्स आती है, पूरे इंडियन वाली फील आती है। जैसे कि अभी आपने देखा, अभी हम टेम्पल में गए थे, टेम्पल के जस्ट बगल में कैलाश पर्वत करके एक बहुत बड़ा फैंसी रेस्टोरेंट है। और एक आध चीज़ इंपॉर्टेंट बतानी है आपको, अगर आप यहाँ Singapore आ रहे हो तो बेस्ट is metro से ट्रैवल कर लो, सबसे सस्ता पड़ता है। और मेट्रो में जो है या तो आप या तो आप यहाँ की मेट्रो का कार्ड ले लो, जैसे दिल्ली मेट्रो का होता है सेम वैसे ही सीन है, या फिर मेट्रो कार्ड थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ता है, उसमें थोड़ा चार्जेस कट जाते हैं। आप अपना डायरेक्टली बैंक का कार्ड भी यूज़ कर सकते हो, बट उसमें थोड़ा सा ट्रांजेक्शन चार्ज आपको पड़ेगा। तो गाइस ये देखो दिल्ली वाली फीलिंग है, दिल्ली रेस्टोरेंट भी यहाँ पर अवेलेबल है आपको अगर इंडियन फूड खाना है तो। तो भाई लोग मैंने मंगा लिया मसाला डोसा, वेज का ऑप्शन सबसे बेस्ट यही है यहाँ पे। इसके बाद फिर मैं मॉल निकल जाऊँगा। अभी फ़िलहाल यहाँ पे मुझे रास्ते में ये रेस्टोरेंट मिल गया था साउथ इंडियन, तो अंदर ए सी भी है, मस्त चल रहा है, तो better to eat here only.
सो गाइस लंच करने के बाद अब मैं आ गया हूँ मुस्तफ़ा सेंटर, जो यहाँ पे मॉल की बात मैं कर रहा था। तो मॉल के अंदर थोड़ा एसी में घूम लेते हैं, अंदर यहाँ पे इंडियन आइटम्स क्या क्या मिलता है वो देख लेते हैं, थोड़ा फ्रेश फ्रेश हो लेते हैं, वॉशरूम भी जाना था मुझे। तो फिर यहाँ से निकलेंगे हम सेंटोसा आइलैंड के लिए। अंदर मैं फिगर आउट भी कर लूँगा कि यहाँ से जाना कैसा सेंटोसा आइलैंड। तो भाई लोग मॉल में जाके तो ठंड हो गया एकदम, बिल्कुल एकदम कंजस्टेड सा था पूरा, जगह ही नहीं है चलने की, इतनी भीड़ हो रही है। और मुझे लगा था थोड़ा खुला खुला होगा बैठने का, अगर आराम से चिल करेंगे, आधा घंटा रेस्ट करेंगे, बट ऐसा था नहीं वहाँ। फिर मैंने सोचा थोड़ा स्नैक्स वगैरह लेता हूँ रास्ते के लिए, because restaurant में खाने में तो बहुत महंगा पड़ता है बाहर अगर जब भी जाते हो। आपको अगर आप बजट ट्रैवलर हो आपको ये ट्रिक पता होगी, ट्वेंटी फोर सेवन चले जाओ या फिर कोई भी मॉल वॉल चले जाओ जहाँ चीज़ें बिल्कुल बजट में मिलती है, स्नैक्स वगैरह, ब्रेड वगैरह, ये सारी चीज़ें लेके, केक्स वगैरह, वो अपने बैग में रख लो और खाते रहो, सबसे बेस्ट तरीका ही होता है। बट वहाँ पे भी इतना लंबी लाइन लगी थी कैश की कि कैश काउंटर पे, तो मैंने वो भी छोड़ा। अभी फिलहाल मैं जा रहा हूँ यहाँ से M R T, M R T चलते हैं और एम आर टी से ना चाइना टाउन निकल जाते हैं। वहाँ कोई बोल रहा है कि फेस्टिवल चल रहा है कुछ, तो मज़ा आएगा, थोड़ा टाइम वहाँ स्पेंड करेंगे। सो गाइस चाइना टाउन में आपको एक और चीज़ देखने को मिल जाएगी, यहाँ पे बुद्धा टू टेम्पल है।
Just really excited to try this. <laughs>
<laughs>